Hello friends, welcome to online test. दोस्तों, आज हम जानेंगे अदरक के कुछ घरेलू फ़ायदों के बारे में। तो शुरू करते हैं। हृदय दुर्बल हो, धड़कन कम हो, दिल बैठता सा लगे तो सौंठ का गर्म काढ़ा नमक मिलाकर एक प्याला प्रतिदिन पीने से काफ़ी लाभ होता है। हृदय रोगों में एक गिलास पानी में एक चम्मच अदरक का रस मिलाकर पीना काफ़ी लाभदायक है। अदरक का रस दो चम्मच गर्म करके नाभि के आसपास लगाएँ। रस में रुई भिगोकर नाभि पर रख दें, इससे दस्त बंद हो जाएँगे। इसके साथ ही आधा कप उबलते हुए पानी में एक चम्मच अदरक का रस मिलाकर गर्म गर्म ही एक घंटे से पिएं। पानी की तरह हो रहे पतले दस्त बंद हो जाएँगे। इसमें चीनी, मीठा आदि न मिलाएँ। ये दोनों प्रयोग एक साथ करने से दस्तों में शीघ्र ही लाभ होगा। एक चम्मच अदरक का रस, चौथाई चम्मच काला नमक, आधा कप गर्म पानी मिलाकर सुबह शाम पीने से खट्टी डकारें, डकारें आदि आना बंद हो जाएँगी। पीसी हुई सौंठ व सूखा धनिया चार चार चम्मच एक गिलास पानी में डालकर उबालें। आधा पानी रहने पर इसे छानकर नित्य तीन बार इसी प्रकार बनाकर पिएं। इससे एसिडिटी ठीक हो जाती है। जुकाम होने पर दो कप पानी में एक चम्मच अदरक के टुकड़े डालकर इसे उबालें। एक कप पानी रख लें। इसे छानकर स्वादानुसार दूध व चीनी मिलाकर सुबह शाम गर्म गर्म ही पिए। आधा कप गर्म पानी में एक चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच नींबू का रस मिलाकर पीने से नाक से पानी गिरना बंद हो जाता है। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काटकर उन पर नमक लगाकर खाने से पंद्रह मिनट पहले सर्वप्रथम इसे खाएँ। स्वाद बढ़ाने के लिए चाहें तो नींबू का रस भी इस पर डाल सकते हैं, इससे भूख खुल कर लगेगी। अदरक का रस 30 ग्राम, शहद 30 ग्राम मिलाकर नित्य तीन बार 10 दिन तक पिएं। इससे दमा, खांसी के लिए उपयोगी है। गला बैठ जाए, जुकाम हो जाए तो यह योग लाभदायक है। इसमें खटाई व दही का प्रयोग न करें। दमा में अदरक को घी में तलकर भी ले सकते हैं। 12 ग्राम अदरक के टुकड़े करके एक पाव पानी, दूध, शक्कर मिलाकर चाय की तरह उबाल कर पीने से खांसी जुकाम ठीक हो जाता है। घी में गुड़ डालकर गर्म करें। दोनों मिलाकर एक होने पर 12 ग्राम पीसी हुई सौंठ डालें। यह एक खुराक है। प्रातः भूखे पेट नित्य सेवन से जुकाम, खांसी आदि ठीक हो जाते हैं। अदरक कफ को कम करती है। Okay friends, thanks for watching this video.